Hello everyone, welcome to Study Lifi YouTube channel. Friends देखिए, Geography का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं लेके आ चुकी हूँ। इसका पार्ट वन हमने ऑलरेडी कर लिया है। यहाँ पे 200 क्वेश्चंस को रखा गया है, तो आधे क्वेश्चंस हम पार्ट वन में कर चुके हैं और बाकी के जो क्वेश्चंस है उसको आज पार्ट टू में देखने वाले हैं। एक बार वीडियो को कंप्लीट देखिएगा क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चंस है एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वो स्टार्ट करते हैं सेशन को, बराबर आंसर देते रहना है। और देखिए फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे रखा गया है। देखो इससे पहले 90 क्वेश्चंस हमने कर लिए थे, तो आगे के क्वेश्चंस हम इसमें पार्ट टू में करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे आज से पूछा गया है कि भारत की प्रमुख खाद्य फसल आपको बतानी है। भारत की प्रमुख खाद्य फसल का नाम पूछा है, जिसके लिए ऑप्शन है चावल, गेहूं, गन्ना या फिर चना। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आंसर बताना है आप लोगों को, आंसर क्या होगा। तो देखो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत की प्रमुख खाद्य फसल की बात करें तो चावल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपसे पूछा जा रहा है कि भारत में गेहूं के प्रथम तीन बड़े उत्पादक राज्य कौन से हैं, उनके नाम आपको बताना है। इसके लिए देखिए ऑप्शंस है, option A Uttar Pradesh Punjab Haryana, option B Punjab Uttar Pradesh Haryana, या फिर ऑप्शन सी हरियाणा पंजाब उत्तर प्रदेश, या फिर ऑप्शन डी हरियाणा उत्तर प्रदेश व पंजाब। तो फ्रेंड्स आंसर जाएगा ऑप्शन ए के साथ, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कि भारत में गेहूं के प्रथम तीन सबसे बड़े जो उत्पादक देश हैं वो है उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा, हरियाणा है ना। अब देखो यहाँ पे बात करें उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है, कैपिटल आप सभी को पता है लखनऊ। देन पंजाब और हरियाणा की बात करें तो दोनों की है चंडीगढ़। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ से एक क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, वो क्या है, नेशनल पार्क पे क्वेश्चन बनता है। दुधवा नेशनल पार्क और चंद्रप्रभा नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में पड़ते हैं, ये कई बार पूछ लिया गया है इसलिए यहाँ पे मैंने बता दिया है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में अधिकृत कृषि योग्य क्षेत्र घेरने वाली फसल कौन सी है, उसका नाम आपको बताना है। गेहूं, धान, कपास, गन्ना। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में सबसे अधिकतम कृषि योग्य क्षेत्र घेरने वाली जो फसल है वो है धान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे पूछा गया मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हरित क्रांति से रिलेटेड पूछा है कि हरित क्रांति के फलस्वरूप देश में कुल खाद्यान्न में निम्नलिखित में से किसका अंश कम हो गया है, ये पूछा गया है। इसके लिए ऑप्शन है गेहूं, चावल, दलहन व मोटा अनाज, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए दलहन और मोटा अनाज है, इसका मतलब कि जो अंश है वो कम हो गया है, तो आपका आंसर जाएगा ऑप्शन सी के साथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पूछा गया है हरित क्रांति का अर्थ पूछा गया है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हरित क्रांति की बात हो रही है। ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ऑप्शंस है कृषक क्रांति या फिर आ, सामाजिक वानिकी या फिर वृक्षारोपण या फिर कृषि के आधुनिक विधियों का उपयोग कर प्रति एकड़ फसल की उपज बढ़ाना। अब बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर जाएगा ऑप्शन डी के साथ जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी आपको ध्यान रखना है। अब मेरे को ये बताओ, अगर सिंपल सा आपसे पूछा जाता है कि हरित क्रांति के जनक कौन है, हरित क्रांति के जर, जनक का नाम पूछा जाए तो नॉर्मल तो आप बोलोगे कि नॉर्मन बोरलॉग, लेकिन यहाँ पे वर्ड यूज कर दिया जाए भारत में, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है, तो उस केस में आपका आंसर हो जाएगा M S Swaminathan. Next question, Bharat का सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य कौन सा है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। ऑप्शन है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर आएगा यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, मध्य प्रदेश राइट आंसर है। जिस किसी ने ऑप्शन बी राइट आंसर दिया है very good guys, option B correct answer है। मध्य प्रदेश की बात करें तो कैपिटल भोपाल है। सबसे मेन चीज यहाँ पे सबसे ज्यादा नेशनल पार्क और वन्य जीव अभ्यारण्य भी है सबसे ज्यादा, इसलिए सबसे ज्यादा वनों वाला राज्य कहा जाता है मध्य प्रदेश को, है ना। नेक्स्ट, यहाँ क्वेश्चन पूछा जा रहा है भारत में सबसे अधिक दाल का उत्पादन कौन सा राज्य करता है, ये बताना है। सबसे ज्यादा दाल का उत्पादन कौन सा राज्य करता है, उस राज्य का नाम आपको बता देना है। ऑप्शन है बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश, करेक्ट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। और अभी पिछले क्वेश्चन में अपन ने देखा था सोयाबीन के लिए सबसे फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, उसका नाम आपको बता देना है। कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, असम, पंजाब। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा कर्नाटक, करेक्ट आंसर हो जाएगा कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलुरु, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सब्जी उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? भाई इंपॉर्टेंट मार्क कर लो क्वेश्चन को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। ऑप्शन है प्रथम, द्वितीय, तृतीय या फिर चतुर्थ। तो फ्रेंड्स देखिए सब्जी उत्पादन की हम बात कर रहे हैं जिसमें हमारे भारत का पूरे विश्व में दूसरा स्थान है। कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान। नेक्स्ट, अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे जूट उत्पादन की बात कर रहे हैं कि जूट उत्पादन में सबसे प्रमुख प्रदेश कौन सा है, उसका नाम आपको बता देना है। ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, केरल या फिर उड़ीसा। आपका आंसर जाएगा पश्चिम बंगाल, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसकी जो कैपिटल है वो है कोलकाता, ये भी ध्यान रखना है, है ना। कौन सी नदी पे है कोलकाता? हुगली। नेक्स्ट, यहाँ पे आपसे पूछा है भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? Most important question, very very important, mark कीजिएगा। ऑप्शन है जोरहट, नीलगिरी, दार्जिलिंग या फिर कूच विहार। तो फ्रेंड्स भारत में सर्वोच्चतम चाय की बात करें तो ये पैदा होती है दार्जिलिंग में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत में किस प्रदेश में सोयाबीन की खेती सबसे अधिक होती है, सबसे ज़्यादा क्षेत्र, एक सेकेंड कहाँ गया क्वेश्चन, हाँ सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में होती है। तो I think इसका आंसर सभी का सही होना चाहिए। ऑप्शन है मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में जो सोयाबीन है इसकी खेती सबसे अधिक होती है मध्य प्रदेश में। सबसे ज़्यादा वन और वन्य जीव अभ्यारण्य, नेशनल पार्क ये सभी कहाँ पे हैं? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्राकृतिक रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? ऑप्शन है केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा केरल। केरल की कैपिटल बता दीजिए जल्दी से। तो फ्रेंड्स केरल की बात करें तो कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। और यहाँ पे जो एक नेशनल पार्क है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पेरियार नेशनल पार्क, काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। पेरियार नदी का भी पूछ लिया जाता है कहाँ पे है, पड़ती है ये, केरल में ही है। चलो नेक्स्ट देख लीजिए, भारत लंबे रेशे के कपास का आयात मुख्यतः कहाँ से करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन है मिस्र व सूडान से, संयुक्त राज्य अमेरिका से, पाकिस्तान से या फिर इनमें से सभी। तो फ्रेंड्स इस केस में हमारा आंसर हो जाएगा कि जो लंबे रेशे की कपास की बात हो रही है तो भारत इसका आयात जो है वो मिस्र और सूडान से भी कर सकता है, करता है, यूएसए से भी करता है और पाकिस्तान से भी करता है। ठीक है, नेक्स्ट आपसे पूछा गया है, अब देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा। और इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। रिवोल्यूशन पे I think मैंने बना के डाला हुआ भी है अलग से वीडियो, एक बार चेक कर लेंगे डाला हुआ है कि नहीं। नहीं डाला हुआ तो कोई दिक्कत नहीं, रिवोल्यूशन पे अलग से वीडियो बना के डालेंगे क्योंकि रिवोल्यूशन से डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता ही आता है। हाल ही में जो ये RRB NTPC के एग्जाम हुए थे, जितनी भी शिफ्ट हुई थी इसकी, उसमें हर एक शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिला था, है ना। तो चलो बात करें, क्वेश्चन पे पहुंचे। तो यहाँ पे बोला है किससे संबंध है ब्लू रिवोल्यूशन का, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मत्स्य फिश उत्पादन से इसका क्या है संबंध है, है ना। तो उम्मीद करती हूँ गलत नहीं करोगे, इस तरह के क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा, है ना। अब जैसे देखो हरित क्रांति मतलब कि कृषि वगैरह ये जो है इनसे Agriculture, इससे संबंध किसका है, हरित क्रांति का। देन वो बात करें श्वेत क्रांति की, यानी कि वाइट रिवोल्यूशन की बात करें तो जितने भी आ, मतलब कि दूध वगैरह हो गए, जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स हो गए, उन सभी का रिलेशन किससे है, वाइट से है। और मतलब कि ब्लैक की बात करें तो इसका मतलब कि जैसे ये हो गया पेट्रोल हो गया, इन सभी से है। तो इस तरह से करके देखो सबका अलग अलग होता है, लेकिन उस पर हम अलग से बनाएंगे।
वीडियो, और उस पर मतलब कि क्वेश्चंस क्योंकि यहाँ से पूछे पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है। चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन पूछा जा रहा है दुग्ध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर लीजिए। ऑप्शन है पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। तो फ्रेंड्स दूध उत्पादन की हम बात कर रहे हैं जिसमें भारत का स्थान है पहला, प्रथम स्थान है भाई भारत दूध उत्पादन में पूरे विश्व में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम प्रारंभ कब हुआ? किसकी बात कर रहे हैं हम? ऑपरेशन फ्लड की बात कर रहे हैं, जो कि प्रारंभ हुआ था फ्रेंड्स 1970 में हुआ था। कब हुआ था? 1970 में। नेक्स्ट, भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे माना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसके लिए ऑप्शन है डॉक्टर वर्गीस कुरियन या फिर एस एस राव या फिर एस के भारद्वाज या फिर मोरारजी देसाई। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए के साथ हम जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, अब देखो पिंक रिवॉल्यूशन की बात कर दी, गुलाबी रिवॉल्यूशन, इसका संबंध किससे है? मैं बोल रही हूँ रिवॉल्यूशन पे अलग से वीडियो लाने वाले हैं, बहुत शानदार वीडियो होगा, जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ब्लू रिवॉल्यूशन की बात हुई है तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी झींगा उत्पादन। और जो प्याज है, प्याज का जो संबंध है वो भी पिंक रिवॉल्यूशन से है, पिंक से। ब्लू का किससे? फिश, मछली से। और मतलब कि ग्रीन का Agriculture से हो गया, वाइट का किससे हो गया? दूध हो गया, दूध दही छाछ, मतलब जो भी डेयरी प्रोडक्ट्स हैं उन सभी से हो गया, है ना। इस तरह से करके ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और टमाटर हो गया, इसका किससे होता है? रेड रिवॉल्यूशन से होता है, इस तरह से करके। चलो नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पे गोल क्रांति का पूछा है, राउंड रिवॉल्यूशन का पूछा है। तो फ्रेंड्स राउंड रिवॉल्यूशन की बात करें तो इस केस में हमारा आंसर जाने वाला है आलू के साथ। आलू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसका पूछा है? राउंड रिवॉल्यूशन का पूछा है, है ना। तो इस तरह से करके देखो चीज़ों को आपको याद रखना है, क्योंकि अक्सर फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाते हैं। तो इस टॉपिक को रट लीजिएगा, मैं अच्छे से वीडियो बना दूंगी ताकि किसी को भी किसी भी प्रकार की यहाँ पे बिल्कुल भी टेंशन ना हो। अच्छा, अंडा उत्पादन का बताओ, इसका संबंध किससे है? अंडा उत्पादन का। तो फ्रेंड्स अंडा उत्पादन की बात करें तो जितने भी दुग्ध उत्पादन हो गए, वाइट प्रोडक्ट्स हो गए, इन सभी का है। मतलब कि अंडा उत्पादन का भी सफ़ेद क्रांति जो है उससे है, श्वेत क्रांति से। और मतलब हरित क्रांति का मैंने बताया था, Agriculture यानी खाद्यान्न उत्पादन जो है उससे संबंधित है। देन इसके बाद पीली क्रांति की बात करें, येलो रिवॉल्यूशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जितने भी खाद तेल हो गए, तिलहन फसल हो गई, उन सभी का संबंध किससे है? येलो रिवॉल्यूशन से है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स। यहाँ पे हमने बात की थी राउंड रिवॉल्यूशन की बात की थी, राउंड रिवॉल्यूशन की, तो यहाँ पे आप आंसर देख चुके हो राउंड रिवॉल्यूशन का, है ना। अब यहाँ पे देखो राउंड रिवॉल्यूशन का तो अपन ने देख लिया कि मतलब कि जो भी है ये आलू हो गया, इससे संबंधित है। टमाटर का किससे? रेड से है, ये भी मैंने बताया था आपको। तो चलो बढ़े एक और थोड़ा सा ना सिल्वर क्रांति का और गोल्डन क्रांति का भी देख लो। हाँ, गोल्डन क्रांति और सिल्वर क्रांति की बात करें तो जो सिल्वर क्रांति, हाँ अंडा जो है ना अपना भारत में अंडा उत्पादन, मतलब कि फ्रेंड्स अंडा हो गया और मुर्गी की जो उर्वर उत्पादकता, ये सभी सिल्वर में आते हैं। देन इसके बाद सिल्वर और व्हाइट में कंफ्यूजन नहीं होना है, व्हाइट में जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स आते हैं उसका संबंध है। और गोल्डन रिवोल्यूशन की बात करें तो जो बागबानी मतलब हॉर्टिकल्चर है ना, उससे रिलेटेड है golden revolution. Next question, next question पे स्क्रीन पे आपके सामने है कि भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक वाला राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा गेहूं होता है उत्तर प्रदेश में होता है। उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन सी है? लखनऊ। और यहाँ पे दुधवा और चंद्रप्रभा नेशनल पार्क है जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, यहाँ पूछा है भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पा उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? कॉफ़ी सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? कॉफ़ी, कॉफ़ी की बात करें तो सबसे ज़्यादा होती है कर्नाटक, राइट आंसर हो जाएगा। कर्नाटक की कैपिटल है बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, बात हो रही है मूंगफली की बात हो रही है तो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है गुजरात। गुजरात करेक्ट आंसर हो जाएगा। गुजरात की कैपिटल क्या है? तो कैपिटल गांधीनगर है। और यहाँ पे बात करें नेशनल पार्क जो कि यहाँ से काफ़ी पूछे जाते हैं, जैसे कि गिर नेशनल पार्क, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है गिर नेशनल पार्क, ब्लैक बक हो गया, वनसाड़ा हो गया, ये सभी नेशनल पार्क गुजरात में हैं। नेशनल पार्क में तो ऑलरेडी मैंने डाला हुआ है, चैनल पे विजिट करके देखोगे तो मिल जाएगा वीडियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पे देखो बात हो रही है गुजरात, गुजरात से रिलेटेड बात हो रही है कि यहाँ पे जो चार कथन आपको दिए गए हैं, चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, इनमें से एक ऐसा ऑप्शन है जो कि गुजरात से संबंधित नहीं है और तीन गुजरात से संबंधित है, तो आपको वो ऑप्शन बताना है जो गुजरात से संबंधित नहीं है। पहला कह रहा है कि गुजरात जो है तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, बिल्कुल भी नहीं है। फिर दूसरा कह रहा है कि जो गुजरात है वो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है, बिल्कुल सही बात है। और नमक का सबसे बड़ा उत्पादक है, ये भी बिल्कुल सही बात है। और गुजरात के बारे में चौथा कह रहा है कि दुग्ध उत्पादकों का सबसे बड़ा उत्पादक है, ये भी सही है। भाई ये तीनों सही है, लेकिन ऑप्शन ए गलत है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पूछा जा रहा है कि इनमें से खरीफ फसल कौन सी नहीं है, खरीफ की फसल बताना है। अच्छा पहले तो मुझे ये बताओ खरीफ की फसल कौन कौन सी है, जैसे कि बाजरा हो गया, मक्का हो गया, तिल हो गया, जवार हो गया, है ना, तो ये सभी कौन सी होती हैं, ये इसकी होती है, खरीफ की होती है। अब ये बोला है कि इसमें से खरीफ की कौन सी नहीं है, तो फ्रेंड्स इस केस में आंसर हो जाएगा सरसों, क्योंकि देखो कपास, मूंगफली, मक्का, बाजरा, जवार, ये सभी क्या है, खरीफ की फसल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पूछा है कि निम्न में से कौन सी नकदी फसल महाराष्ट्र में पैदा नहीं होती है।
अब पहले तो मुझे ये बताओ, नकदी फसल की बात हो रही है तो क्या समझते हो नकदी फसल से? कौन कौन सी फसल आती है नकदी फसल में? तो जैसे गन्ना हुआ, रबड़ हुआ, कपास हुआ, चाय हुई और कॉफ़ी हो गई, तंबाकू हो गई, जूट हो गया, तो ये सभी क्या है, नकदी फसल है। अब इनमें से आपको बताना है, यहाँ जो ऑप्शंस दिए हैं इसमें से महाराष्ट्र में कौन सी पैदा नहीं होती। ऑप्शन है गन्ना, तिलहन, कपास, रबड़। तो आंसर हो जाएगा रबड़, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, यहाँ पूछा है झूम क्या है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, एग्जाम में काफ़ी पूछा जाता है झूम के बारे में। तो फ्रेंड्स झूम की बात करें तो कृषि का एक तरीका है झूम। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपसे क्या पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत के संपूर्ण रेशम उत्पादन का आधा भाग उत्पन्न करता है? कर्नाटक, असम, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर। आपका आंसर जाएगा option A Karnataka. Next question देखिए, जूट सबसे अधिक कहाँ होती है? जूट की बात कर रहे हैं, सबसे अधिक कहाँ होती है, जिसके लिए ऑप्शन है मुंबई, कर्नाटक, बंगाल का डेल्टाई क्षेत्र या फिर आंध्र प्रदेश। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा बंगाल का डेल्टाई क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे पूछा जा रहा है सर्वाधिक तंबाकू उत्पादन करने वाला वाले दो राज्यों के नाम पूछे हैं। सबसे ज़्यादा तंबाकू उत्पादन करने वाले दो राज्यों के नाम पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स इनका नाम है, सबसे ज़्यादा जो तंबाकू है आंध्र प्रदेश और गुजरात में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है भारत के, एक सेकेंड देखिएगा, इस क्वेश्चन का ना एक काम करो, स्क्रीनशॉट लीजिए, इसको ना कंफर्म करके नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे क्यों इसके पीछे कारण, क्योंकि हाँ तंबाकू उत्पादन करने वाला सबसे बड़ा मतलब आंध्र प्रदेश तो है ही है, बट यहाँ पे गुजरात पे कंफ्यूजन हो रहा है। क्यों हो रहा है उसके पीछे कारण फ्रेंड्स, उसके पीछे देखो कारण ये है क्योंकि पिछला एक अपन ने क्वेश्चन देखा था पंजाब ये गुजरात से रिलेटेड कि गुजरात से रिलेटेड कौन सा सही नहीं है, तो उस केस में अपना एक स्टेटमेंट था कि तंबाकू के लिए सबसे ज़्यादा मतलब तंबाकू उत्पादन के लिए काफ़ी बड़ा देश है, तो वो अपना गलत हुआ था। तो इस केस में यहाँ पे देखो गुजरात नहीं होना चाहिए, मेन चीज़ है ना। एक बार मतलब कि अगला जो अपना जो भी टॉपिक होगा ना उसमें पहला क्वेश्चन अपन यही रखने वाले हैं, ताकि क्योंकि देखो मेन चीज़ ये है ना कि किसी भी तरह का डाउट नहीं रहना चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखिए, भारत का कौन सा राज्य है जो कि गन्ने की खेती के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि है? गन्ने की खेती के अंदर सबसे अधिक भूमि, तो ये तो इजीली कर सकते हो, आपको पता है सबसे अधिक गन्ने की बात करें तो उत्तर प्रदेश में होता है, उत्तर प्रदेश करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो मैच द फॉलोइंग से क्वेश्चन है, क्या है यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक सेकेंड, यहाँ पे एक सूची दी गई है, यहाँ पे दूसरी सूची दी गई है। अब इनको मैच करना है कि यहाँ पे कौन सा प्रोडक्ट किस रिवॉल्यूशन से संबंधित है, इस तरह से करके। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे किसकी, खाद्य उत्पादन में वृद्धि, तो खाद की बात हो रही है तो फ्रेंड्स यहाँ पे ग्रीन रिवॉल्यूशन के साथ जाएगा ये ऑप्शन ए के साथ, मतलब कि ऑप्शन ए जो है एक के साथ जाएगा। दुग्ध उत्पादन की बात हो रही तो मैंने बताया था जितने भी डेयरी प्रोडक्ट है, दुग्ध वगैरह, दूध वगैरह, ये सभी हो गए, ये वाइट रिवॉल्यूशन में आते हैं, तो ये श्वेत क्रांति के साथ जाएगा। देन इसके बाद देखो बात हो रही है मत्स्य उत्पादन की, मछली उत्पादन की बात हो रही है तो ये मैंने बताया था नीली क्रांति के साथ जाएगा। फिर उसके बाद उर्वरक उत्पादन की बात करें तो ये जाएगा अपना भूरी क्रांति के साथ। इस तरह से करके इनको मैच कर लीजिए, तो यहाँ पे आंसर आप देख लीजिए, ऑप्शन ए ये वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मक्के की खेती की जाती है, तो मक्का हुआ, बाजरा हो गया, आ, ये अपना हो गया, मूंगफली हो गया, कपास हो गया, है ना, ज्वार हो गया, तो इन सभी ये सारी कौन सी खेती में आते हैं, खरीफ की खेती में। तो खरीफ के मौसम में तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और फिर देखो गेहूं, चना, सरसों ये सभी आती हैं रबी की में, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे पूछा है कि महाराष्ट्र जो है इसके काली मिट्टी के क्षेत्र में कपास को गन्ने की फसल से प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है, तो इसका कारण बताओ क्या है। तो फ्रेंड्स एग्जैक्टली हम बात करें तो इसका कारण क्या है, इसका कारण है कि सिंचाई सुविधाएं जो हैं इसके प्रसार के कारण यह क्षेत्र गन्ने की कृषि के अनुकूल बन गया है तथा गन्ने की फसल जो है वो अधिक लाभप्रद है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिछले दशकों में भारत में कृषि उत्पादन में उल्लेखनीय वृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त कारण है, ये कारण बताना है। ऑप्शन ए जुताई के अधीन क्षेत्र में वृद्धि, ऊसर भूमि का कृषि भूमि में रूपांतर, उन्नत कृषि विधियों और प्रौद्योगिकियों का प्रयोग, क्रमिक सरकारों द्वारा कृषि क्षेत्र को उद्योग क्षेत्र में सापेक्ष अग्रता स्थिति देना। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, हाँ यहाँ क्या करना है कि आपको जो गलत युग्म है वो पहचानना है। चेक करते हैं, चाय के साथ असम दे रखा है, बिल्कुल चाय के लिए असम फेमस है। देन मूंगफली, मूंगफली यहाँ पे बिहार नहीं आना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए गुजरात, गुजरात आना चाहिए। नारियल केरल सही है, गन्ना सबसे ज़्यादा उत्पाद ये होता है उत्तर प्रदेश में होता है, ये सारे सही हैं, बस ऑप्शन बी गलत है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बिहार की जगह गुजरात आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, केरल राज्य विश्व भर में निम्नलिखित में से किसके संवर्धन के लिए जाना जाता है? केरल, केरल की बात कर रहे हैं। रबड़, गन्ना, गरम मसाले, चावल, तो सबसे ज़्यादा ये जाना जाता है गरम मसाले के लिए, गरम मसाले के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस खाद्य फसल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? सबसे अधिक मक्का, चावल, गेहूं, ज्वार। तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, जो चावल है ना इसका उत्पादन भारत में सबसे अधिक होता है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसकी खेती में काट छाट अनिवार्य अंग होता है? रबड़, तंबाकू, कॉफी, चाय। आपका आंसर जाएगा ऑप्शन डी चाय। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश चाय का निर्यातक नहीं है? ऑप्शन है Sri Lanka, United Kingdom, Bharat, Kenya. Answer हो जाएगा United Kingdom, option B. Next question, coffee होती है, कॉफी का बताना है। ऑप्शन है उपोष्ण, छुप, उष्ण शीतोष्ण झाड़ी, उष्ण कटिबंधीय झाड़ी या फिर ठंडी शीतोष्ण झाड़ी। कॉफी की बात करें हैं तो उष्ण कटिबंधीय झाड़ी है ये, तो आंसर हो जाएगा option C. Next question, Bharat में उगाई जाने वाली अधिकतर कॉफी की किस्म बतानी किस टाइप की होती है? ओल्ड चिक्स, कुर्गस, एरेबिका या फिर कैंटस। तो फ्रेंड्स आंसर जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा एरेबिका। एरेबिका एकदम राइट आंसर है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक बताना है कौन सा है? सबसे बड़ा उत्पादक देश, विश्व की बात कर रहे हैं, कॉफी की बात कर रहे हैं, कॉफी में सबसे बड़ा जो उत्पादक देश है वो है ब्राजील। ब्राजील की कैपिटल क्या है? ब्रासीलिया। नेक्स्ट, यहाँ पूछा जा रहा है भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य देश का सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफी अकेले पैदा करता है? इसका नाम बताना है। क्या आंसर होगा फ्रेंड्स? तो हमारा आंसर हो जाएगा सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफी अकेले पैदे पैदा करने वाला भारत का जो राज्य है वो है कर्नाटक। कर्नाटक करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसकी कैपिटल क्या है? बेंगलुरु। महाराष्ट्र की मुंबई है, केरल की तिरुवनंतपुरम, तमिलनाडु की चेन्नई। नेक्स्ट, यहाँ पे पूछा गया वाणिज्य स्तर पर रबड़ का उत्पादन भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य समूह में होता है, उसका नाम बताओ। Option A Maharashtra, Gujarat, Madhya Pradesh, option B Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, option C Sikkim, Arunachal Pradesh, Nagaland या फिर ऑप्शन डी उड़ीसा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। तो आपका आंसर जाएगा ऑप्शन बी के साथ जाएगा केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम, तमिलनाडु की चेन्नई, कर्नाटक की बेंगलुरु। और कैपिटल से क्वेश्चन आते हैं फ्रेंड्स, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कौन से राज्य की कैपिटल क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि सरसों की बीज का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य आपको बताना है। ऑप्शन है महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात। तो आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान में सबसे ज्यादा सरसों पैदा होती है, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा राजस्थान की बात हो रही है तो एक चीज यहाँ से देख लीजिए, कैपिटल क्या है? जयपुर। और जयपुर से रिलेटेड क्वेश्चन पता है क्या बनते हैं, एग्जाम में पूछे गए, ध्यान दीजिएगा। अभी अपन मतलब कि जो ये एल ALP का हुआ था अभी साल भर पहले एग्जाम, उसमें भी पूछा गया था, जयपुर के बारे में पूछा गया था। जयपुर में जो जयपुर में क्या मतलब कि हवा महल दे दिया जाता था एग्जैक्टली कि ये कहाँ स्थित है, तो उसका आंसर था जयपुर। और जयपुर के बारे में एक और क्वेश्चन बनता है एग्जाम में कि जो पिंक सिटी है इसके नाम से किसे जाना जाता है, तो वो पिंक सिटी कहा जाता है जयपुर को। दूसरी, दूसरा क्वेश्चन यहाँ से एक पूछता है, बहुत ज़्यादा बार पूछता है, केवलादेव वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में, जो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है नेशनल पार्क, उसके बारे में पूछा जाता है कहाँ पे है, तो राजस्थान में है, भरतपुर जिले में। एक सरिस्का के बारे में पूछा जाता है, सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य जो है टाइगर रिजर्व है, ये कहाँ पे, अलवर में है। अलवर अपने मतलब राजस्थान में एक डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट, हापुस आम का मूल स्थान कौन सा है? हापुस, हापुस जो है ये आम की कैटेगरी है, जिसका मूल स्थान की बात करें तो Ratnagiri, option A. Next question देखिए, भारत में कुल्लू घाटी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए कि कुल्लू घाटी निम्नलिखित में से किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? अंगूर, आलू, सेब, स्ट्रॉबेरी। अब कुल्लू घाटी की बात हो रही है तो आंसर हो जाएगा सेब, ऑप्शन सी के साथ हम जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन होता है, किस जिले में होता है ये बताइए। ऑप्शन है रायबरेली रायबरेली जिले में, प्रतापगढ़ जिले में, सुल्तानपुर जिले में या फिर फैजाबाद जिले में। तो आंसर यहाँ पे जाने वाला है ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रतापगढ़ जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से वह मसाला पदार्थ कौन सा है जो कि जड़ों से प्राप्त होता है? ऑप्शन है लौंग, दालचीनी, हल्दी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा हल्दी, करेक्ट आंसर हो जाएगा हल्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वह पुष्प कलिका जिसे मसाले के रूप में इस्तेमाल किया जाता है किससे प्राप्त होती है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दालचीनी, इलायची, लौंग, धनिया। और वैसे हंड्रेड परसेंट आप इसका आंसर जानते भी हो, सब भी जानते हो हंड्रेड परसेंट। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा लौंग। लौंग में आपने देखा होगा जैसे इस तरह से नीचे डंडी सी होती है, ऊपर देखो ये इस तरह से होती है ना, तो ये पुष्प, ये जो होती है ना ये वाला पार्ट, ये होता है पुष्प कलिका, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो। तारपीन का तेल जो है वो कहाँ से मिलता है? तारपीन, ऑप्शन है काजू का छिलका, चिड़का पेड़, यूकेलिप्टस का पेड़ या फिर सिनकोना का पेड़। तो फ्रेंड्स तारपीन जो है इसका तेल जो है वो कहाँ से मिलता है? तो आंसर हो जाएगा चिड़ का पेड़, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश सबसे अधिक टिम्बर पैदा करता है? हमें उस देश का नाम बताना है जो कि सबसे अधिक टिम्बर पैदा करता है। तो फ्रेंड्स इसका नाम है यूएसए। यूएसए करेक्ट आंसर है USA, United State America correct answer है, है ना। कैपिटल क्या है इसकी? वॉशिंगटन डीसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ आपसे पूछा है कोकोआ के उत्पादन में कौन सा देश सबसे आगे है? कोकोआ के उत्पादन में कौन सा देश सबसे आगे है ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन है घाना, ब्राजील, आइवरी कोस्ट या फिर नाइजीरिया। तो फ्रेंड्स इस केस में हमारा आंसर हो जाएगा घाना, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चीनी का प्रमुख उत्पादक कौन है? चीनी का प्रमुख उत्पादक ऑस्ट्रेलिया, क्यूबा, भारत, मॉरिशस। चीनी का प्रमुख उत्पादक की बात करें तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है भारतीय जूट उद्योग के लिए प्रमुख प्रतिद्वंदी कौन है? भारतीय जूट उद्योग जो है इसके लिए प्रमुख प्रतिद्वंदी कौन है ये आपको बताना है फ्रेंड्स। ऑप्शन है चीन, नेपाल, बांग्लादेश, जापान। तो इस केस में हमारा जो आंसर होगा option C Bangladesh correct answer हो जाएगा। बांग्लादेश की कैपिटल राजधानी क्या है? ढाका, करेंसी है टका। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, बीटी बीज का संबंध बताना है किससे? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। चावल, गेहूं, कपास, तिलहन। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कपास। देखो वैसे तो यहाँ पे सारे क्वेश्चंस हम जो है वो लेते हैं जो प्रीवियस ईयर में कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं और एक ही टॉपिक से टारगेट होता है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करा दे ताकि कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। आगे से हम एक काम करने वाले हैं, ट्राई करेंगे पूरी पूरी कि जो क्वेश्चंस हैं उसके आगे एग्जाम का नाम लिख दिया जाए कि कौन सा क्वेश्चन किस में पूछा जा रहा है, मतलब किसमें पूछ चुके हैं, है ना। चलो नेक्स्ट, विश्व की सर्वोत्तम कपास की किस्म जो है उसको क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स इसको कहते हैं सी आइलैंड। आंसर होगा ऑप्शन ए के साथ हम जाएंगे, ऑप्शन ए। यहाँ पे देखो अपना मोटो यही है फ्रेंड्स, देखो तैयारी आप सभी करते हो, कोई सा भी एग्जाम हो, चाहे पुलिस का हो, चाहे SSC का हो, चाहे Railway का हो, चाहे पटवार का हो, चाहे RAS का, कोई सा भी एग्जाम हो, SI का हो, चाहे कोई सा भी हो, देखो तैयारी हर कोई करता है। लेकिन यहाँ पे सबसे मेन चीज़ जो होती है ना वो क्या होती है? रिवीजन। रिवीजन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। और उसके रिवीजन कैसे होगा? जितना ज़्यादा आप क्विज लगाओगे ना, टॉपिक आपने पढ़ लिया उस पर क्विज लगा लो, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की क्विज लगा लो, तो डेफिनेटली आपका जो टॉपिक है ना काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा। आपको खुद को सेल्फ कॉन्फिडेंस आएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, कितने क्वेश्चन गलत हो रहे हैं। तो बस उसी चीज़ को, वही हमारा मोटो है, उसी चीज़ को ध्यान रखते हुए यहाँ पे एज ए क्यूज ये चीज़ चलाई जा रही है ताकि टॉपिक वाइज आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, नकदी फसल की बात हो रही थी कि कौन सी सम्मिलित नहीं है, तो यहाँ पे आंसर जा रहा है गेहूँ। अब नकदी फसल के बारे में मैंने आपको बताया था कौन कौन से नकदी फसल है, जैसे गन्ना हो गया, रबड़ हो गया, कपास हो गया, चाय हो गया, कॉफ़ी हो गया, तंबाकू हो गया, जूट हो गया, ये सभी किस में आते हैं? नकदी फसल में आते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल महाराष्ट्र में पैदा नहीं होती है, ये बताया। ऑप्शन है गन्ना, तिलहन, कपास, रबड़। तो आंसर हो जाएगा रबड़, करेक्ट आंसर हो जाएगा। I think question repeat हुआ है, चलो नेक्स्ट देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसको भारत में नकदी फसल माना जाता है? चेक करते हैं। ऑप्शन है मक्का, चना, प्याज, गेहूं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे ध्यान दीजिए, मक्का की बात करें तो खरीफ की फसल है, चना और गेहूं की बात करें तो रबी की फसल है, और प्याज की बात करें तो इसको किस में माना है? नकदी फसल में। नेक्स्ट, यहाँ पूछा है कि भारत में निम्नलिखित में से वह फसल मौसम आ, क्या बोला है, वह फसल मौसम कौन सा है जो कि मई जून से, ध्यान दीजिए क्या है, बोला है कि भाई मई जून से शुरू होता है और जिसमें धान धान ज्वार बाजरा ये सभी फसलें उगाई जाती है, उसका बताना है। तो ये तो देखते हैं आप बता सकते हो, बाजरे की बात हो गई, ज्वार की बात हो गई, मक्का हो गई, कपास हो गया, मूंगफली हो गई, ये सारी चीज़ें होती हैं खरीफ की फसल में। नेक्स्ट, यहाँ पे बोला है कि खरीफ की फसल में बोई जाने, अच्छा खरीफ की फसल कब बोई जाती है ये पूछा है। तो चलो चेक करते हैं। दक्षिण पश्चिमी मानसून के प्रारंभ होने पर, या फिर दक्षिण पश्चिमी मानसून के अंत में, या फिर उत्तरी पूर्वी मानसून के प्रारंभ होने पर, या फिर उत्तरी पूर्वी मानसून के अंत में। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से किनका उत्पादन खरीफ के मौसम में नहीं किया जाता है? बाजरा और चावल, मक्का और ज्वार, जौ और सरसों, ज्वार और चावल। आपका आंसर होगा ऑप्शन सी जौ और सरसों। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ आपसे पूछा गया कि मक्के की खेती की जा सकती है। ऑप्शन है खरीफ के मौसम में, रबी के मौसम में, जायज के मौसम में, या फिर वर्ष भर। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए खरीफ के मौसम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से रबी की फसल कौन सी है? तो देखो जैसे गेहूं हो गया, जौ हो गया, चना हो गया, सरसों हो गई, ये सभी क्या होती है, रबी की फसल होती है। तो चेक कर लेते हैं, आंसर हो जाएगा चना, क्योंकि मूंगफली, कपास, पटसन, मक्का, बाजरा, ज्वार ये सभी खरीफ की होती है। नेक्स्ट, अब यहाँ बताना है जायद, जायद जो है ये मौसम किस मौसम में उगाई जाने वाली, अच्छा जायद के मौसम जो होता है, जायद का मौसम, उसमें कौन सी फसल उगाई जाती है उसका पूछा है। ऑप्शन है तरबूज, सोयाबीन, मक्का, पटसन। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तरबूज। मक्का पटसन की बात करें तो खरीफ की फसल है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट, एच वाई वी कार्यक्रम जो है इसको भारत में और क्या कहा जाता है, बताओ क्या कहा जाता है? श्वेत क्रांति, नीली क्रांति, पारंपरिक कृषि या फिर नव कृषि नीति। तो फ्रेंड्स इसको कहा जाता है ऑप्शन डी नव कृषि नीति। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मुख्य कृषि पदार्थ आयात मद हैं, दालें, कॉफी, चीनी, खाद्य तेल। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी खाद्य तेल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, व्यापारिक रूप से महत्वपूर्ण सूती रेशे बताने हैं। स्तंभों के वल्कत रेशे, बीजों के अधिचर्मी रोम, जड़ों के काष्ठीय रेशे, जड़ों के फ्लोएम रेशे। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक फसल रोपण फसल नहीं है? उस फसल का नाम बताना है जो कि रोपण फसल नहीं है।
अब देखो ऑप्शंस देखो, चाय, कॉफी, रबड़, ईख। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ईख जो है ये रोपण फसल नहीं है, बाकी सभी चाय हो गया, कॉफी हो गया, रबड़, ये रोपण फसल है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, झूम विधि का बताना है कि खेती की जो ये विधि है झूम विधि, इसका व्यवहार करता है। ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश में, उच्च ये मध्य उच्च भूमि में, तटीय तमिलनाडु में या फिर नागालैंड में। आंसर हो जाएगा नागालैंड। नागालैंड की कैपिटल बताओ, नागालैंड की राजधानी कोहिमा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोपान कृषि कहाँ की जाती है? सोपान कृषि की बात कर रहे हैं, पहाड़ों के ढलान पर, शुष्क क्षेत्रों पर, छतों पर या फिर पहाड़ों की चोटी पर। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, पहाड़ों के ढलान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के भारत में किस क्षेत्र में अत्यधिक असिंचित खेती की जाती है? कनेरा के मैदान में, ढक्कन के पठार में, कोरोमंडल मैदान या फिर गंगा के मैदान। आपका आंसर हो जाएगा ढक्कन के पठार, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मृदा रहित कृषि को क्या कहा जाता है? जल संवर्धन, आर्द्रता संवर्धन, अंतराल फसलन या फिर रेशम उत्पादन। तो फ्रेंड्स इसको कहा जाता है जल संवर्धन, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बागान कृषि पैदा करती है केवल खाद्य फसलें, खाद्येतर फसलें, नकदी फसलें, चार फसलें। आंसर हो जाएगा option B. Network speed slow, option B correct answer हो जाएगा। चलो इस क्वेश्चन का आंसर बताओ कि भारत में सिंचित क्षेत्र के सबसे अधिक बाग के, के पर खेती होती है, किसकी होती है? ईख की, धान की, कपास की, गेहूं की। आंसर हो जाएगा ईख की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे पूछा निम्नलिखित में से उस कृषि को क्या कहा जाता है जिसमें कृषि और पशुपालन दोनों ही साथ साथ किए जाते हैं? तो फ्रेंड्स एक्चुअल में इसको कहा जाता है डेयरी फार्मिंग कहा जाता है। ऑप्शन डेयरी फार्मिंग नहीं, सॉरी मिश्रित, क्योंकि यहाँ पे दोनों की बात होगी ना, दोनों की बात हो रही है, कृषि और पशुपालन दोनों की, तो ऑब्वियस की बात है मिश्रित कृषि हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पेड़ों की कतारों के बीच में जो फसलें उगाई जाती है उसको क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, जो पेड़ होते हैं उसकी कतारों के बीच में जो फसल उगाई जाती है उसको कहते हैं तोंगिया प्रणाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि भूमि को, जो कृषि भूमि होती है उसको किस रूप में परिभाषित किया जाता है? ऑप्शन ए, ऐसी भूमि जिस पर वास्तव में फसलें हो, कृषि व्यर्थ भूमि प्लस परती भूमि, या फिर पुरानी प्रतिभूमि प्लस वर्तमान प्रतिभूमि, या फिर कुल प्रतिभूमि प्लस निवल बुआई की गई भूमि। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कृषि उत्पादकों की कोटि किस प्रकार निर्धारित की जाती है?
तो फ्रेंड्स इसकी अगर हम बात करें तो एगमार्क के द्वारा निर्धारित की जाती है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनेक प्रकार की शराब और शैंपेन है जो है इसके लिए प्रसिद्ध क्षेत्र आपको बताना है। तो इसके लिए जो प्रसिद्ध क्षेत्र है वो है भूमध्य सागर। आंसर होगा ऑप्शन सी भूमध्य सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोप में आलू की जो पैदावार है, आलू की पैदावार किसने शुरू की थी? बात हो रही है यूरोप की। जर्मन, स्पेनिश, डच, पुर्तगीज। तो राइट आंसर हो जाएगा स्पेनिश ने शुरू की थी आलू की पैदावार। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा है कि भारत ने निम्नलिखित में से कौन से क्षेत्र में सीख कर तंबाकू, कसावा, टेपियोका, अन्नास की खेती ये सब करना शुरू किया था? तो ये बताना है कि भाई भारत ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में ये सब शुरू किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था दक्षिण अमेरिका में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा प्रांत है जिसमें सोयाबीन की खेती के अंतर्गत मतलब सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल आता है? मतलब एक तरह से यूं कहा जाए कि सोयाबीन की खेती जो है वो सबसे ज़्यादा होती है। और इसका मैंने आपको बताया भी था सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, तो फ्रेंड्स ये होती है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की बात करें तो कैपिटल क्या है इसकी? भोपाल है। सबसे ज़्यादा जो है नेशनल पार्क वन्यजीव अभ्यारण्य यहीं पे है। पन्ना, पेंच, कान्हा, माधवगढ़ ये सब यहीं पे है। नेक्स्ट, माउसेस जिसे हम बोलते हैं स्लैश और बर्न जो क्रेसी है इसको मिल्पा के नाम से आ, कहा जाता है, बताओ। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा कहाँ कहा जाता है, तो ये कहा जाता है मैक्सिको और सेंट्रल अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 177 पे हम पहुंच चुके हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्रकृति रेशे का रूप से जाना जाता है? सबसे मजबूत रेशे की बात हो रही है। कपास, पटसन, ऊन, रेशम। आंसर हो जाएगा रेशम। सबसे मजबूत की बात हुई है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा कौन सा है? ऑप्शंस देखिए, सुपारी, आम, यूकेलिप्टस या फिर नारियल। तो देखो सबसे तेजी से बढ़ने वाला जो पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा जितना हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अधिक निवल क्षेत्र में बुआई की जाती है? किसमें की जाती है उस क्षेत्र, उसका नाम बताइए उस राज्य का। पंजाब, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, मिजोरम। आपका आंसर जाएगा आंध्र प्रदेश के राज। आंध्र प्रदेश की एट प्रेजेंट में तो जो कैपिटल है वो है हैदराबाद, बट नई राजधानी की बात करें तो वो है अमरावती। नेक्स्ट, तो फ्रेंड्स देखो यहाँ पे सारे क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं, कंप्लीट कर लिए हैं जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकॉन दिखाई दे रहा होगा बगल में, जिस पे क्लिक कर दे ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशंस ईजिली आपको मिल सके। Thank you for watching this video.